सो दोस्तों, एक और नया दिन और मैं Baljeet Parmar हाजिर हूँ एक नई कहानी, एक नया किस्सा लेकर। आ, मुझे मालूम है इन दिनों में क्रिकेट के मैचेस चल रहे हैं। आपसे बहुत सारे लोग आ, क्रिकेट देखने में मशरूफ़ रहते हैं। आ, ये आ, अच्छी बात है, स्पोर्ट्स देखना चाहिए। आ, लेकिन मैं मेरे लिए थोड़ी दिक्कत ये हो जाती है कि जब मैं अपनी वीडियो शाम को रिलीज़ करता हूँ तो आप क्रिकेट देख रहे होते हो, वो रिस्पॉन्स नहीं मिलता। तो मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है कि जब भी टाइम मिले निकाल के, ये आपकी अपनी चैनल है, बीच में ये एपिसोड देख लीजिए आप जब आपको समय मिले। मैं भी बहुत शौकीन हूँ क्रिकेट का, लेकिन देखता तब हूँ जब मुझे वक्त मिलता है। तो खैर, कल का एपिसोड जो हमने कामदेव से Kamdeo Singh पे किया था उसकी बहुत अच्छी रिस्पांस आई है। कोई तकरीबन चौदह मिनट की लंबा उसको समय तक लोगों ने उसकी एवरेज जो है वो देखा है। Kamdeo Singh की कहानी आपको पसंद आई और बहुत से लोगों ने ये भी कहा कि आपने पूरी कहानी नहीं सुनाई। उन आपकी बात सही है, कहानी पूरी नहीं थी क्योंकि हमारे पास समय की समस्या रहती है। बाईस से पच्चीस मिनट तक के समय में सब बताना पड़ता है। उसमें कुछ ख़ास बातें जो कल के एपिसोड में रह गई थी वो मैं आपको आज वो सुनाता हूँ। कल से एक नया किस्सा कहानी लेके फिर आपके सामने हाजिर होंगे। तो Kamdeo Singh का लोगों ने पूछा बार बार कि Nepal में उसका इतना होल्ड कैसे था उस समय, जो तीन साढ़े तीन साल तक Nepal की सरकार ने, वहाँ की पुलिस ने, वहाँ के लोगों ने उसको कैसे बर्दाश्त किया। वो कोई Nepal का सिटीज़न तो था नहीं, और दूसरे मुल्क में जाके इतने दिन आप वहाँ रहते हो तो कोई ना कोई काम धंधा तो करते होंगे, कमाई का साधन। फिर आप अकेले नहीं, आपके साथ बीस पच्चीस आपके बॉडीगार्ड हैं, उनका रहने का गाड़ी भी रखी होगी, एक ने कई गाड़ियाँ रखी होगी, वो पैदल चलने का तो वो, वो उनका मतलब नहीं था। तो मैं आपको उसकी बैकग्राउंड बनाता बताता हूँ कि उन्नीस सौ पैंसठ से लेके जो सत्तर बहत्तर तक का दौर था, ख़ास बिहार में ख़ास तौर पे वो डकैतों का दौर था। डकैतों के बहुत सारे गैंग तकरीबन पूरे बिहार और उत्तर प्रदेश में, मध्य प्रदेश में बहुत सक्रिय थे और इतनी ज़्यादा इनकी ख्याति थी कि लोग इनके नाम से ज़्यादा डरते थे, पुलिस के नाम से कम डरते थे। बल्कि कई केसेस में तो पुलिस भी डकैतों से डरती थी। मुझे याद है उन्नीस सौ पैंसठ छियासठ में जब नक्सलाइट मूवमेंट शुरू हुई तो मैं नया नया स्कूल से बाहर निकला था। आ, हमारे कुछ रिश्तेदार बिहार में, जमुई में आ, भागलपुर के पास उस वहाँ जमुई मुंगेर के पास, वो तो तभी तो तहसील थी जमुई, मेरा ख्याल आजकल तो ज़िला बन गया, वहाँ पे रहते थे। दूसरे हमारे रिश्तेदार धनबाद में रहते थे। तो मैं गर्मियों की जो डेढ़ दो महीने की छुट्टियाँ होती थी वो अक्सर बिहार में इन दो जगह पे बताया करता था। तो इन दोनों फैमिलीज़ के पास ट्रक हुआ करते थे अपने खालसा ट्रांसपोर्ट कंपनी के नाम से। तो वो ट्रक जो थे वो पूरे हिंदुस्तान में घूमते थे, ख़ास तौर पे बंगाल, बिहार, उड़ीसा, असम, वेस्ट और और ये बिहार और यूपी तक ज़्यादा जाते थे। कभी कभी पंजाब भी आया करते थे सामान लेके। तो मैं अपने उन रिश्तेदारों के साथ उन ट्रकों में बहुत घूमता था। मैंने देखा है झरिया, कतरास और धनबाद में अकेला ट्रक कभी भी माल भर के नहीं निकलता था, भले वो कोयला हो या गेहूं वगैरह हो या और कोई भी सामान जो है जो वहाँ से निकलता था, जो आता था, इक्का दुक्का ट्रक लेके नहीं निकलता था। वो तीस तीस पैंतीस पैंतीस ट्रक का काफिला बनाते थे। तो आपको मालूम है कि एक ट्रक में एक ड्राइवर और एक खलासी, दो आदमी तो ज़रूर होते ही हैं। कई बार मेरे जैसा एक तीसरा भी साथ में हो जाता है। तो लेकिन उस समय पे उन एरियाज़ में ट्रक चलाना बहुत ख़तरे का काम हुआ करता था, क्योंकि कीमती सामान जो था वो डाकू सड़क पे कहीं भी जाके वो लूट लिया करते थे। मुझे एक किस्सा ख़ास तौर पे याद है, एक कोडरमा घाट है वहाँ पे, पहाड़ी इलाका है और ट्रक जो है बहुत स्लो स्पीड से चढ़ते भी स्लो स्पीड से, उतरते भी स्लो स्पीड पे हैं। इवन पहला गियर भी नहीं चलता, तो एक स्पेशल गियर आपको मालूम है ट्रकों का होता है, जब लोडेड होते हैं चढ़ाई पे चढ़ते हैं तो स्पेशल गियर लगाना पड़ता है। तो वो स्पेशल गियर में ट्रक कोडरमा घाट से गुजरा करते थे। तो वो जो सड़क घाट के जो पहाड़ी के साथ जो दरख्त हुआ करते थे, उनके ऊपर वो डकैत लोग दरख्तों पे बैठ जाते थे। जैसे स्लो स्पीड में ट्रक नीचे से निकलता था, वो पेड़ से कूद के वो ट्रक पे आते थे और ट्रक का सामान जो था वो उठा के पहाड़ी की तरफ फेंक देते थे और ट्रक चलाने वाले को पता भी नहीं चलता था क्या हो गया। तो इसलिए काफ़ी लोगों की वहाँ मौत भी हुई। कुछ ट्रक के मालिकों को मार के उनका ट्रक चला के कहीं नज़दीक के किसी गांव में जाओ, उजाड़ में जाके खाली करके ट्रक कहीं और छोड़ दिया करते थे। तो ऐसे बहुत से किस्से होते थे। उन्हीं दिनों में सूर्या देव सिंह, इनका उस एरिए में काफ़ी होल्ड था। उन्होंने वो डकैतों को नकेल डालनी शुरू की। तो उनके आदमी ट्रक वालों के काफिले के साथ बंदूकें लेके, तभी दुनाली और सिंगल बैरल गन्स हुआ करती थी ज़्यादा, बाकी हथियार इतने नहीं थे। तो एक पैरामाउंट ट्रांसपोर्ट हुआ करती थी कतरास में, उसमें शायद सूर्या सिंह का कोई हिस्सा था। तो पैरामाउंट के पास हमेशा उनके ऑफिस के बाहर आठ दस वो बंदूकधारी बैठे रहते थे, जो जब ट्रकों का काफिला निकलता था वहाँ से तो उनके साथ वो उनको अकम्पनी करते थे और वो घाट निकाल के वापस आ जाया करते थे, वापसी में दूसरे ट्रकों में बैठ के। तो ये मैं आपको बिहार का माहौल बता रहा हूँ उन दिनों का। उन्हीं दिनों में जो डकैतियाँ और जो ये काम जो Kamdeo Singh के गैंग ने किया, उन्हीं दिनों में एक वहाँ के जो एसपी थे बेगूसराय के, उन मैं भी नाम भूल के, उनका भी मर्डर डकैतों ने कर दिया। तो इतने हौसले बुलंद थे। तो इनकी इस दबदबे की वजह से पॉलिटिकल पार्टीज़ इनका फ़ायदा उठाती थी और Kamdeo Singh ने उस पार्टीज़ की मजबूरी का और काफ़ी फ़ायदा उठाया। वही टाइम था जब बंगाल में Nepal बॉर्डर के साथ जो एरिया लगता है, जहाँ पे एयरफोर्स का एक स्टेशन भी है सिलीगुड़ी के पास, वहाँ पे वहाँ से नज़दीक ही नक्सलबाड़ी गांव है, जहाँ से नक्सल मूवमेंट शुरू हुई थी। नक्सलिज्म का जो 1966-67 से सीपीएम और सीपीआई के वर्करों ने छोड़ के एक CPI ML Marxist Leninist party बनाई, जो आम लोगों के बीच में नक्सलबाड़ी मूवमेंट से मशहूर है। तो नक्सलबाड़ी जो एरिया है वो सिलीगुड़ी के नज़दीक है और सिलीगुड़ी Nepal बॉर्डर से नज़दीक है, तो वहाँ से बहुत कम समय में आप Nepal में एंटर कर सकते हो। तो जब नक्सलबाड़ियों के ऊपर हिंदुस्तान की सरकार, ख़ास तौर पे बंगाल की सरकार का प्रेशर बढ़ता था, तो नक्सलबाड़ी जो थे वो बॉर्डर क्रॉस करके Nepal में चले जाते थे। तो Nepal में लेफ्ट मूवमेंट का बहुत तगड़ा वहाँ पे पैंट हो गई थी। और वहाँ से Nepal में जो ये कम्युनिस्ट मूवमेंट चली, उसने चलते चलते आपको याद होगा अभी चार चार एक साल पहले जो कम्युनिस्ट पार्टी थी Nepal की, उसने अपनी सरकार भी Nepal में बनाई। और जिस समय Kamdeo Singh Nepal जाते हैं तो तभी नॉन कम्युनिस्ट सरकार थी, नेपाली कांग्रेस और दूसरी पार्टियां मिलकर सरकार चलाते थे। उनको सबसे बड़ा खतरा ये कम्युनिस्ट पार्टी के वर्करों से होता था, भले नक्सलाइट हो या दूसरे लेफ्ट ओरिएंटेड। बहुत सारी जथेबंदियां नक्सल लोगों ने, कामरेडों ने वहाँ पे बना के रखी थी। Nepal में विलेज लेवल पे काम होना शुरू हो गया था। चाइना से इनको हथियार मिलने लग गए थे। सेवेंटीज़ में चाइना के हथियार चोरी छिपे Nepal के लेफ़्ट मूवमेंट वालों को मिलने शुरू हो गए। तो उनसे बहुत से हथियार जो थे वो आगे बेच दिए जाते थे खूंखार बदमाशों को बिहार में, यूपी में, और यहाँ तक के बाद में मुंबई के अंडरवर्ल्ड को भी मैक्सिमम हथियारों की सप्लाई जो थी वो Nepal से हुआ करती थी। तो वो दौर था जब बंगाल की सरकार नक्सलबाड़ियों से, जहाँ जो उनको रेवोल्यूशनरी कहा करते थे, एक रेवोल्यूशनरी पार्टी ऑफ Nepal बनी थी एक, तो उसका हर जो कामरेड वर्कर था अपने आप को रेवोल्यूशनरी कहता था। उनमें से एक लीडर उस रेवोल्यूशनरी मूवमेंट का बहुत बड़ा लीडर बन गया। वो लेकिन Nepal की पुलिस के हाथ नहीं आता था। वो इतना छुपने में माहिर था कि जब प्रेशर बढ़ता था तो वो बॉर्डर क्रॉस करके हिंदुस्तान में आ जाना, यहाँ से प्रेशर बढ़ना तो फिर क्रॉस करके Nepal में चले जाना। तो बहुत मुश्किल से Nepal ने उस आदमी की कहीं पे ढूंढा, लेकिन Nepal के कानून के मुताबिक वो शख्स कोई गैर कानूनी काम नहीं कर रहा था। तो उसको पकड़ के जेल में डालने का मतलब ये था कि लोगों में रोष और भड़कता और Nepal की हुकूमत के ख़िलाफ़ लोगों का गुस्सा और ज़्यादा भड़क सकता था। तो Nepal की इंटेलिजेंस एजेंसी ने ये फैसला किया कि बजाय इसके कि हम इसको मारें या पकड़ें या एलिमिनेट करें या इनकाउंटर करें, उससे अच्छा है कि उसको किसी और से मरवा दिया जाए। बिल्कुल उसी तरह जिस तरह हिंदुस्तान की एजेंसियों ने मिर्ज़ा दिलशाद बेग को छोटा राजन के बदमाशों के हाथों से Nepal में मरवाया। हालांकि हमारी एजेंसीज के बहुत सारे लोग भी वहाँ हाज़िर थे और पूरे ऑपरेशन की देख रेख कर रहे थे। पूरा ऑपरेशन हिंदुस्तानी एजेंसीज की मदद में और निगरानी से हुआ और वो उसमें काफ़ी लोगों की हेल्प ली गई, जिनमें बबलू श्रीवास्तव भी था और अर्चना शर्मा भी थी। तो ये मैं आपको इसलिए किस्सा बता रहा हूँ, ये बात 1998 में हुई, लेकिन उसके भी तकरीबन समझो कितने साल पहले 73 में इतने साल पहले वही काम जो हमारी एजेंसीज ने Nepal में जाके किया, उसी किस्म का काम Nepal की एजेंसीज ने Kamdeo Singh को इस्तेमाल करके उस रेवोल्यूशनरी को मरवाने में किया। आ, उसका ठिकाना बताया गया, आ, इसको कुछ हथियार दिए गए, लॉजिस्टिक सपोर्ट दी गई और इसको वहाँ भेजा गया और Kamdeo Singh और उसके लोगों ने उस जो रेवोल्यूशनरी था उसका मर्डर कर दिया, जो जहाँ जिस जगह पे उनको बताया गया था। तो ले काफ़ी मज़ारे बहुत हुए थे वहाँ पे, लेकिन उसमें किसी को ये पता नहीं था कि ये काम किसने किया है। Nepal के इंटेलिजेंस की एजेंसीज ने Kamdeo Singh को इस्तेमाल किया, लेकिन आम लोगों को इस बात की खबर नहीं थी। लोगों का गुस्सा तो सरकार की तरफ था कि सरकार ने, पुलिस ने या आर्मी ने या किसी और संस्था ने Nepal की, उसने इतने बड़े रेवोल्यूशनरी का एलिमिनेट कर दिया है। तो ये वो दौर था जब Kamdeo Singh का फ़ायदा Nepal की सरकार ने उठाया। उसके एवज़ में इसको काफ़ी पैसे वैसे मिले होंगे और इसको इसकी जान माल की रक्षा करने का ज़िम्मा Nepal की एजेंसीज ने लिया। और इसको हिंदुस्तान की पुलिस, जो मैंने कल आपको बताया कि कैसे आ, आ, वो जो खान साहब थे एसपी, वो चार बार Nepal गए, लेकिन Nepal की पुलिस और सरकार ने आ, उनको हवाले नहीं किया, बल्कि ये बहाना लगा दिया कि इस नाम का आदमी हमारे पास नहीं है। जैसे बिल्कुल उसी तरह जिस तरह पाकिस्तान आज तक मुनकर है इस बात से कि दाऊद इब्राहिम हमारे पास है। हिंदुस्तान की सरकार कहती है कि दाऊद इब्राहिम कराची में है, इस जगह पे रहता है, ये उसका एड्रेस है, हिंदुस्तान में वांटेड है, इंटरपोल का वारंट है। लेकिन पाकिस्तान कहता है कि दाऊद इब्राहिम नाम का आदमी हमारे पास नहीं है। जिस शख्स की आप बात कर रहे हो, जिसकी आप फ़ोटो दिखा रहे हो या जिसका जिक्र कर रहे हो, उसका नाम तो कुछ और है और वो पाकिस्तानी सिटीज़न है। तो ये टेक्निकल बहाना जो पाकिस्तान की सरकार हमेशा बनाती है दाऊद के बारे में। उसी तरह मैंने आपको बताया मुन्ना जंगड़ा जिसने छोटा राजन पे गोली चलाई थी, उसके लिए जब हिंदुस्तानी सरकार ने बैंकॉक कोर्ट में उसको भारत लाने की अर्जी दी तो पाकिस्तान ने बोल दिया कि वो तो हमारा नेशनल है और वो आज भी पाकिस्तान में रह रहा है। तो इसी किस्म का काम Nepal की सरकार ने किया। बार बार हिंदुस्तान की सरकार की रिक्वेस्ट को ठुकरा के अढ़ाई साल तक Nepal की एजेंसीज ने Kamdeo Singh को अपने पास छुपा के रखा। और उसके बाद आने के बाद जब वो खान साहब की बदली हो जाती है, उसके बाद देखिए कि उस आदमी ने अपना जो पूरा ग्राफ था पुराना, उसको बदल के हिंदुस्तान की एजेंसीज के साथ गांठ जोड़ कर लिया। पहले बिहार के जो इंटेलिजेंस जो डिपार्टमेंट होता है उसके साथ कि मैं आपको जो एक्टिविटीज़ वहाँ पे होती हैं उनकी आपको खबर दूंगा, अपने कितने लोग वहाँ पे छुपे कैसे हैं, कहाँ रहते हैं, उसमें भले आपकी इन्फॉर्मेशन आधी गलत हो आधी सही हो, लेकिन हमारी एजेंसीज़ को ऐसे लोगों की ज़रूरत होती है। गाहे बगाहे हमारी एजेंसीज क्रिमिनल एलिमेंट्स को दूसरे देश में जहां वो खुद नहीं जा सकते उनसे काम करवाने की कोशिश करती है, क्योंकि ये आदमी अढ़ाई साल Nepal में रह के आया था, बड़े बड़े लोगों से जान पहचान हो गई थी, तो हमारी एजेंसी को कहीं लगता था कि शायद इसके साथ गांठ जोड़ करके हम कुछ आने वाले दिनों में कुछ इसका फ़ायदा उठा सकते हैं। यही एक मेन बात थी कि जब कभी लोकल पुलिस उसको पकड़ने जाती थी या उसके ऊपर कोई केस रजिस्टर करने की कोशिश करती थी तो इंटेलिजेंस विंग वाले पहले ही Kamdeo Singh को इन्फॉर्म कर देते थे, जिसको हम बोलते हैं खबर का लीक होना। तो ये खबरें बहुत बार लीक होकर उस तक पहुंची थी और वो हमेशा पुलिस के उस चंगुल से बचता रहा। और उसके साथ उसने जो अपने जो स्मगलिंग जो सिंडिकेट थी उसके जो ब्रांचेज उसने बनाई वो हिंदुस्तान के कई शहरों में बना ली, जिनमें कैलकाटा, मुंबई, इवन मद्रास में और श्रीलंका में भी उसका एक उसने एक सेटअप बनाया था उस ज़माने में, किसी के साथ मिलके कि कुछ माल श्रीलंका भेजा जाए, कुछ मंगवाया जाए। तो ये देखिए, एक अनपढ़ आदमी बैलगाड़ी चलाते चलाते इतना बड़ा नेटवर्क बनाया, कितना पैसा कमाया होगा आप अंदाज़ा लगा लो। जो आदमी एक दिन में सौ गाड़ियाँ खरीद सकता है, एक नंबर एक, एक से लेके सौ नंबर तक की, पॉलिटिशियंस को फंड देता है, फाइनेंस करता है, दुश्मनों से पैसा उगराता है, एक्सटॉर्शन करता है, फिरौती के चक्कर में, जो कंट्रैक्ट किलिंग में। और देखिए वो जो इलाका है बेगूसराय का, वहाँ पे जो ज़मींदार लोग थे उनके ख़िलाफ़ जो बिना ज़मीन के जो छोटे किसान थे उनके दिलों में एक बहुत बहुत बड़ा गुस्सा था। जो जो नक्सलाइट मूवमेंट थी, जो जो कम्युनिस्ट थे उस इलाके के, जिनको सीपीआई के वर्कर कह देते थे, बेसिक को सीपीआई सबसे पुरानी कम्युनिस्ट पार्टी है हिंदुस्तान में, बाद में टूटने के बाद सीपीएम और सीपीएल बनी, तो उनको सीपीआई के वर्कर्स ज़्यादा मशहूर थे। अब देखिए जितने मर्डर सीपीआई वर्कर्स के बिहार में हुए हैं उतने और किसी स्टेट में नहीं हुए। बहुत बड़े बड़े लीडर सीपीएम वर्कर्स के मर्डर में जेल में गए। ये यहाँ जहाँ तक कि मेरे परम मित्र पप्पू यादव जी जो पांच बार एमपी रहे हैं बिहार से, मेरे बहुत बढ़िया मित्र हैं, उनको भी एक सीपीएम एमएलए के या एक्स एमएलए के मर्डर केस में जेल में जाना पड़ा, एक बार नहीं कई बार जाना पड़ा। तो ये एक अंदरूनी लड़ाई जंग सरमाएदारी के खिलाफ जो बिहार में कम्युनिस्ट पार्टी ने शुरू की थी, उसका बहुत बड़ा खमियाजा आज तक भुगतना पड़ा सीपीआई और कामरेड वर्करों को। तो ये जो सरमाएदार थे जो वो Kamdeo Singh जैसे जो बड़े अपराधी हुआ करते थे, कुख्यात किस्म के आदमी थे, आदमी को मारने से वो एक बार भी नहीं सोचते थे, उनके साथ हमेशा टच में रहते थे ताकि उनकी जगीरदारी और उनकी जो उन्होंने इतनी बड़ी जायदाद सल्तनत बना के रखी है उसको ये कामरेड लोग चैलेंज नहीं कर सकें, उनका जो ज़मीन जायदाद है वो बची रहे, उसके लिए वो साथ दे देते थे कामदेव जैसे क्रिमिनल्स का और उनकी मदद लेते थे पैसे की एवज में। तो ये एक क्लास वार जो बिहार में चलती थी उसके पीछे भी बहुत बड़े बड़े गुनाहगार पैदा हुए और गुनाह बहुत ज़्यादा बढ़ा। जो एक ज़माने में डकैत हुआ करते थे वो बाद में भाई बन गए, बड़े बड़े आदमी बन गए, बड़ी बड़ी ट्रांसपोर्टर्स खोल ली उन्होंने, ट्रांसपोर्ट कंपनियां खोल ली, उन्होंने खुद अपनी ज़मीन जायदाद खेली। फिर उसके बाद चोरी का सबसे बड़ा साधन, जितनी बड़ी रेलवे की वर्कशॉप थी सब बिहार में थी बहुत सारी, क्योंकि बिहार से बहुत सारे रेलवे मिनिस्टर बने और उन्होंने बहुत सारी फैक्ट्रीज बिहार में लगवाई। तो वहाँ से चोरी करना, लोखंड का चोरी, स्टील का चोरी, उसी तरह जो कंट्रैक्ट्स रेलवे के मिलते थे वो बहुत ज़्यादा ये जो क्रिमिनल लोग थे वही कंट्रैक्ट लेते थे कि उनको ना रिश्वत देने में शर्म आती थी तो ना सर, सरकारी अफसरों को उनसे रिश्वत लेने में शर्म आती थी। तो इस किस्म के कर्म कांड से निकले हुए Kamdeo Singh जैसे आदमी को बिहार मारना, उसको मिटाना बिहार पुलिस के हाथ का नहीं था, उनके बस का रोग नहीं था। और यही कारण था कि दिल्ली सरकार को इंटरफेयर करना पड़ा और सीआरपीएफ और आर्मी कमांडोज की मदद लेके आकर उसको ढेर करना पड़ा। तो ये थी Kamdeo Singh की पूरी कहानी। कल मैं आपको सुनाऊंगा जो आप हमेशा सवाल करते हो कि दाऊद इब्राहिम भारत क्यों नहीं आया या क्यों नहीं लाया जा सका। आ, उसके बहुत इंटरेस्टिंग किस्से, नई बातें हैं, मैं आपको कल बताऊंगा कि क्या क्या कारण हैं कि दाऊद इब्राहिम को हिंदुस्तान नहीं लाया गया और अगर आ भी गया किसी तरह तो क्या होगा, वो मैं कल आपको किस्सा सुनाऊंगा। बड़े ध्यान से सुनना, क्रिकेट का मैच भी होगा तो भी सुन लेना। बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद।